आज हम बात करेंगे नागेंद्र पांडेची की जो उत्तरप्रदेश के जिला महाराज कंज मुख्याले से 15 किलोमेटर तूर अंजना गाउं के निवासी हैं। नागेंद्र पांडेक रिशी विशे में ग्रेजुएशन की डिग्री लेने के बाद 15 वज तक एक अच्छी नौकरी की तलाश करते रहे लेकिन उनकी ये तलाश पूरी नहीं हुई। फिर नागेंद्र ने खेती किसानी का बिजनस चुनने से पहले अपने आसपास के किसानो की समस्याओं और बधाली के कारणों को समझने का प्रियास किया। उन्होंने देखा कि किसान, खाद और फर्जिलाइजर की कमी से परिशान है। महंगी खादों का प्रियोग करने के बाद भी उत्पादंग शमता उतनी नहीं हो पा रही जितनी वो चाहते हैं। इसके आपको बता दे नाकेंद्र ने इसकी शुरुआत साथ 2000 से शुरू की, आज ये प्रोजेक्ट एक बड़ा रूप ले चुका है, 120 फीट जगा में 750 कुइंटल खात का तयार होना, पाकिंग, मार्केटिंग, सभी काम यहीं से होते हैं, 25 किलो खात की बोरी मात्र 200 रुपए में उपलप्त करवाने के साथ नागिंद्र किसानों को मुफ्त में केंचुए भी उपलप्त करवाते हैं, नागिंद्र ने महाराजगंद गोरकपुर जिले में वर्मी कमपोस्ट की तीन यूनिट लगा कर उत्तर प्रदेश के सबसे बड़े वर्मी खात उतपादक बन गए है जो अपनी यूनिट द्वारा उत्पादित खात की गुणवत्ता की लैब चाँच समय समय पर करवाते रहते हैं, नागिंद्र ने अपने खेत में ही तलाब खुदवा कर किसानों की वर्षा पर आश्रित रहने की मजबूरी को भी दूर किया, इस तलाब से किसानों के खेत की वुआई को कम लागत में करके अच्छी खासी कमाई कर लेते हैं, साधी एक एकर खेत में शेहतूत की नरस्री तयार कर 10,50,000 पौधे प्राप्त करके, इसे मद्दे प्रदेश सरकार को धाई रुपे प्रती पौधे की दर्थ से 26,50,000 रुपे में हर 6 महीने में बेश दे से देश के किसानों के काम आ रहे हैं, जदि देश का हर युवा और युवति इस प्रकार सोचने लगे, तो देश में बेरूजगारी ना रहे, आप भी नागिंदर पांडे जी से प्रेड ना ले सकते हैं